हलो दुस्तो नमस्कार एसमगेरी चैनल में मैं आप सभी लोग का दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो इस वीडियो का बनाने का मकसद यही है क्योंकि आप सभी लोग पता है डेली में तीन से चार वीडियो जरूर अपलोड करने की कोशिश करता हूँ और उसमें बहुत सारे कमेंट्स आते हैं अगर मैं वहाँ पे चेक आउट करता हूँ कुछ कमेंट्स जो है सबसे ज़्यादा जो आते वो एकी स्टॉक से रिलेटेड आते वो है आयर सिटी सी और उसी से रिलेटेड यह वीडियो में ने बनाया है जहाँ पे सबसे ज़्यादा कमेंट्स यही था कल सोमवार को जब बाजार खुलेगा क्या आयर सिटी सी का शेर हम लोगों ने खरीदना चाहिए उसी से related और भी कुछ questions आ रहे dividend से related क्या कल अगर हम लोग share खरीदते हैं तो क्या हम लोगों को dividend मिलेगा obviously यह वही लोग है जो मेरे channel को follow नहीं कर रहे थे अभी शायद से जुड़ चुके है तो यह सारी चीज़ों को यहापे में बताने वालो और कल आप लोगों ने क्या करना चाहिए यह भी चीज में आपके सामने रखने वालो आप चाहो तो follow कर सकते हो चाहो तो आप unfollow कर सकते हो completely decision आप ही लोगों का होगा वीडियो को start करने से पहले आप लोगों को कुछ चीज़े बताना चाहता हूँ जैसे कि आज की दिन की बात करें संडे की दिन की बात करें तो दो वीडियो यहापे मैंने अपलोड कर दिया आप यहापे देख सकते है एक risky mid cap stock जो मेरे portfolio में है उससे related यह वीडियो मेंने यहापे बना दिये तो जरूर इस वीडियो को देख लेना नीचे description box में link मिल जाएगी उसी के साथ साथ और एक stock है जिसका 5000 का target मेंने दिया था वो भी अच्छिव हो चुका है तो क्या profit booking करना चाहिए वो भी चीजे मैंने वहापे आपके सामने सारी चीजे वो उस वीडियो में बता दिये तो अगर notification का कोई problem है आप तक वो वेला वीडियो का notification नहीं पोचा है तो नीचे description box में दोनों वीडियो का link प्रोवाइड कर दिये तो इस वीडियो के बाद आप इन दोनों के वीडियो को check out कर सकते है तो चलिए friends अभी हम लोग आज आते है IRCTC के उपर तो दोस्तों अभी आप देख सकते है IRCTC का share यहापे तो मैंने open कर दिया है और जो सबसे main question यही था क्या यहापे हम लोगोंने कल fresh buying करनी चाहिए या नहीं तो यह सारे scenario में आपके सामने जरूर डिसकस करूँगा बट उससे पहले जो हमारा normal question है उसको में निप्टा लूँ जो था dividend से related आप यहापे देख सकते हो IRCTC का share यह नसी के official website पे मैं आ चुका हूँ आज का तारीख है 23rd February 2020 and कल का दिन है friends यहापे X date बताए 24th February मतलब कल का दिन कौन सा है मंडे का दिन है and सब लोग यही पूछ रहे क्या है यह मुझे 10 रुपे का dividend मिलेगा जो लोग मेरे चैनल से जूड़ है उनको अभी answer मिल चुका है आप सबी लोगों को बता है 20th तारीख की आखिरी date था मैंने आप लोगों को बता दिया था so yes friends आप लोगो को कोई भी dividend कल खरीते तो नहीं मिलने वाला है so याद रखना अगर आप कल शेर खरीते तो शेर आपके demand account में आ जाएगा टी प्लस टू के हिसाब से बट यह 10 रुपे का dividend आप लोगों को नहीं मिलेगा and वो पोचने के लिए मैंने आप लोगों को कहा था कि 20 तारीक तक अगर आप खरीते हो तो आप लोगों को वो नाम पोच जाएगा मतलब अगर आप कल भी खरीते हो 24 को तो यहाँ पे कोई भी dividend शेर के उपर आप लोगों को नहीं मिलने वाला है तो चले फ्रेंड्स यहाँ पे जो doubt था आप लोगों का यह सबसे पहले clear कर लिया बट जो maximum लोग यहाँ पे जो वीडियो का देखने वाले जो मकसत रखते वो यही question से related रहते कल सोमवार को क्या हम लोगों ने यहाँ पे IRCTC में fresh position रखनी चाहिए यह सबसे जादा question यहाँ पे आ रहा है सबसे पहले में आप लोगों को बता देना चाहता हो बहुत सारे दिगज ब्रोकर्स ने IRCTC का target 2000 रख दिये और इसलिए बहुत सारे लोगों का question यही दिमाग में आ रहे क्या हम लोगों ने यहाँ पे fresh buying करनी चाहिए या नहीं सबसे पहली बात हर एक investor अलग-अलग होता है जैसे आप सबी लोगों को बता है मैं बहुत ही easy language में समझाने की कोशिश करता हूँ cricket की बात cricket में opener से लेके अगर हम लोग बात करें bottom तक जो last player खेलता है हर एक batsman अलग होता है तो वैसे मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ हर एक निवेशक भी अलग होता है सबसे पहली बात अगर आप यहाँ पे fresh position उठाना चाहते हो कल के कल ही तो वो ही लोग उठाना जो लोग यहाँ पे long term की सोच रहे है yes friends अगर आप long term hold करने की बात कर रहे हो मतलब बहुत सारे लोग कह रहे सर मैं इसमें 3 साल hold करूँगा मैं इसमें 5 साल hold करूँगा अगर आपका नजर्या इतना लंबा है तो आप चाहो तो यह risk वाला decision उठा सकते हो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है क्योंकि 3 से 5 साल के बाद थोड़ी ना IRCity से इसी level पे रहेगा वो definitely आगे जाएगा सो जिनका नजर्या 3 से 5 साल है वो चाहे तो यह माफस में बोल रहा हूँ यह risk उठा सकते है अभी आजाते है next question के उपर क्या हम लोगों का नजर्या वो short term का है मतलब हम लोग 2 से 3 मेने 4 मेने या फिर कुछ दिनों तक ही इस share को hold करके जिस तरीके से भाग रहा है 80-80 रूपया उसको हम लोग short term में खरीद के बेज दे तो क्या हमें profit हो सकता है हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है इसकी guarantee कोई नहीं दे सकता है friends बट मैं यह जरूर कहूंगा जितने भी हम लोग जो indicators देखते है MACD हो, IRSI हो जितने भी अगर हम लोग यहाँ पे Bollinger Band से related हर एक जो टेकनिकल चार्ट से related हर एक parameters अगर हम लोग चेक भी करते है उसमें एक ही चीज उन्होंने बताईए कि IRCTC बहुत ही ज़ादा over value हो चुका है बहुत ज़ादा over value हो चुका है और इस level पे अगर आप खरिते हो तो बहुत ही महेंगा रहेगा short term वालों के लिए long term में कई भी शेर आप सभी लोग को बता है वो कभी न कभी वो level को तोड़ी देता है तो आप खरिच सकते हो वो जिम्मेदारी आपके उपर रहेगी बट आप बहुत बड़ी रिस्क ले रहे हो क्योंकि अगर कल यहाँ पे correction आ जाता है तो बहुत ही जोरदार correction हो सकता है बहुत ही मतलब एक दिन नहीं वो कम से कम दो दिन तक भी चल सकता है शेर कोई खरब नहीं है शेर में profit booking बहुत होगी क्योंकि बहुत सर रिटेल निवेशक भी इस टॉक में बने हुए एड़ एक बार यहाँ पे लाल निशान देखना शुरू हो गया बहुत सर रिटेल निवेशक पैनिक में इसको निकाली देंगे तो यह बात में आप लोगों को कहना चाता हूँ यह आपके दिमाग में रहनी चाहिए यह कोई theory ने में अता रहो यह practical चीज़े बता रहो so friends मेरा final conclusion यही है जो लोग short term के लिए हापे आते मैं अभी भी जो मेरे channel से अगर आप मुझे personally पूछोगे तो मैं आप लोगों को वही चीज़ कहूँगा जो मैं 1600 से कहते है रहो कि यह stock को खरीदना बहुत ही risky हो सकता है तो इसलिए आप इसको avoid करोगे बहुत सारे लोग यही पूछ रहे कि यह 2500 तक जा सकता है क्या जा भी सकता है कोई guarantee नहीं दे सकते है stock market का कोई अंदजनी कहाँ पे भी जा सकता है बट आप सभी लोग को बता है best strategy इसलिए होती कि long term अब जितना share को नीचे ले level पे खरीद लोगे न एंड long term के लिए छोड़ दोगे तो यह level भी कभी ना कभी आप लोग को सस्ता level लगने ही वाला है जो लोग long term है उनको कोई tension की बात नहीं आप कौन से भी level पे खरीद लो बट yes आपका नजेरिया 3-5 सल का होना चाहिए क्योंकि अगर यहाप एक correction हो गया तो आप लोग को tension नहीं होना चाहिए अरे हम लोगों ने share में एंटर कर लिया तो यह चीज आप लोगों के दिमाग में होनी चाहिए कि long term है तो कोई बात नहीं बट short term है अगर आप यहाप खरीद लेते हो तो आप बहुत जादा risk ले रहे हो मैं यह आप मानना अभी भी वही का वही है जो लोग मेरे चैनल से जूड़ी है आप सभी लोगों को पता है यह हम लोगों ने 930 में खरीदा हुआ share है बहुत ही जबरदस नीचे लेवल पर खरीद है और मैं तो इसको यहाप अभी भी होल्डी रखने वाला हूँ और लॉंग टर्म में इसको में अभी भी देखता हूँ कि फ्यूचर में शायद से 2-3,500 आराम से जा सकता है बट उसके लिए वक भी लग सकता है तो फ्रेंड्स मेरे एनलेसिस की साब से मैं यही कहूंगा कि लास्ट टाइम जब कंपनी ने अपना आल टाइम का हाई लगाया था मतलब कंसिस्टेंटली भाग रहा था आरे से इससे पहले भागी रहा था तब वो पंदरा सो तक गया था बहुत ही अच्छी कासे लेवल पे और वहाँ पे जो करेक्शन उसने इससे पहले दिखाया था वो 8% के असपास था लगबक 8% के असपास तो 8% उसना हुआ था तो मैंने आप लोगों को एक लेवल दिया था 1380 तो यह हिस्टरी के हिसाब से हम लोगों ने 8% यहाँ पे देख लिया था मुझे ऐसा लगता है कि अभी शेर जो 8% से है वो 8% ने अभी 10% तक भी यहाँ पे करेक्ट हो सकता है मतलब यहाँ से लगबक 200 पॉइंट नीचे भी शेर आ सकता है अभी 200 पॉइंट कौन सा यहाँ से करेंट लेवल भी हो सकता है या फिर यह स्टोक 2021 तक भी जाने के बाद वहाँ पे 200 पॉइंट करेक्ट हो सकता है सो फ्रेंड्स में यही कहना चाहूंगा जो लोग यहाँ पे शॉट टर्म के लिए जा रहें क्योंकि श्टोक ओवर वैल्य हो चुका है अगर आप रिस्क लेना चाहते हो हम लोग रिस्क टेकर है सर तो आपके लिए वेलकम यह स्टोक अगर आप 1900 पर भी खरीद लेते हो एंड अगर वह 221 तक अगर गया तो आप लोग की रिस्क का रिवार्ड आप लोग को जरूर मि मिल सकता है बट एक समझदार चीज अगर हम लोग नॉर्मल चीज को यहाँ पर देखे तो स्टॉक यहाँ पर ओवर वैल्य हो चुका है अल्रड़ी वह 1600-1700 पर ओवर वैल्य हो चुका है एक्स्ट्रा यह 200 पॉइंट और भी हम लोग कह सकते भाग चुका है क्योंकि बीच म सबसे ज़्यादा पॉपिलर क्वेशन आता है सर आप यहाँ पर होल्ड तो कर रहे हो तो आप कभ री इंटर करोगे तो एक में अपने स्ट्राटजी आप सभी लों को पता है में हमेशा शेर करना चाहूंगा मेरा नजर्या होता है वह हमेशा लॉंग टम का होता है मुझे इंटरी एक्जिट ज्यादा पसंद नहीं वह कैपिटल गेन लगता रहेगा वह उसे के साथ-साथ वह टैक्स उसके उपर चलता रहेगा वह वह मुझे अच्छी नहीं लगती ब्रोकरेज जाएगा वह अलग से सो याद रखना यह मेरी स्ट्रेजी है आप चाहों तो फॉल यहां पर बहुत इंपोर्टेंट है यह मार्केट क्रेश मतलब जब मार्केट में पूरा भूकाम पा जाएगा आप सभी लोग को बते हैं यह स्टाटेजी में सिफ आयर सिटी सी में नहीं बज़ाच फाइनांस में भी फॉलो करता हूं एंड मार्केट जब पूरी तर इसक प View 한ités सिख का तो आप लोगों ने नमें प्रैक्टिकल बात कर रहो हूँ यह चीज आप लोगों को धर मिलेग दर यह अप लोगों सारी जगा टेखनीनिकल की वाते जोकी सई यह उत्न की जगा पट में अपनी बात कर रहा हूं कि अगर आपको टीप में बार्य करने तो मार आइसो पॉंट नीचे मिल जाएंगे जब सारे लोग exit करने की बात करेंगे तब मैं आप लोग को कह दूंगा वापस वीडियो बना के कि आप लोगों ने एंटर करना चाहिए सो यह मेरी strategy रहती है क्योंकि अगर आप यहाप देखोगे टेक्निकल्स तो कोई भी यहाप बनी नहीं रहे टेक्निकल्स तो 1600-1700 से ही बन पड़े हुए कि आप लोगों ने यहाप नहीं खरीदना चाहिए सो best way यही है कि यह stock को boost कैसे मिला? news के हिसाब से boost मिला है, extra trains आई थी ना, उसके हिसाब से boost मिला है सो यह stock अगर गिरना चाहिए, तो market crash कुछ तो होना चाहिए मतलब best example, अभी-अभी budget हुआ था, कैसे 1000 point market गिरा था actual में company में कुछ खराब नहीं हो था, 1000 point जब budget के बाद हम लोगों को गिरावट देखने को में वापस market ने recovery की, तो तब हम लोग जाके यहापे actual में buy करेंगे, यह actual strategy हम लोग follow करते, जिसका फाइदा मुझे कितने सालों से कभी न कभी होते रहा है, तो यही में बात आप लोगों को कहना चाते हो, अगर आप लोग यहापे long term निवेशक है और deep में buy करना चाते हो, तो सही मोका आप लोगों ने लगाना चाहिए, ऐसा नहीं कि बस पैसा आ आ गया और लगा दिया मार्केट में बस और उसके बाद हो जाएगा वो भगवान बरो से छोड़ दिया, ऐसा नहीं, मार्केट क्रेश हो जाने दो, तभी यह शेर कितना भी भागे, पच्चीस सो भागे, तीन हजार भागे, मार्केट क्रेश की निउस कुछ ना कुछ आ जाएगी, तो हम लोगों तब क्या हो जाएगे, सारे शेर तूट जाएगे, एच्छे अच्छे शेर हम लोगों को सस्ते दाम में मिलना शुरू हो जाएगे, जहापे बाकी लोग पैनिक होके निकलने को शुरू हो जाएगे, सो मेरी तरफ से फाइनल कंक्लूजन यही रहेगा, वीडियो को क्लोस कर करने से पहले, कि कल मैं अपने पॉइंट अफिस से बोल रहा हूँ, मैं गलत हो सकता हूँ, कल यह स्टॉक 2000 क्या 3000 भी बाग सकते जैसे भाग रहा है, बट मैं एक समझदार निवेशक होने के हिसाब से आप लोगों को यही कहूंगा, कि यह ओवरबॉड जोन में अभी भी अगर आप रिस्क लेते हो, एंड अगर यह 2000 जाता है, तो वो रिस्क टू रिवार्ड रिशो की हिसाब से आप लोगों को मिल जाएगा, तो यह सारी चीज़े आप यहापे देख सकते हो, तो फ्रेंट वीडियो को क्लोस करने से पएदे यही कहना चाहूंगा, मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर बता देना, कि आप लोग यहापे क्या करने वाले हो, कल बाई करने वाले हो, कल अवाड करने वाले हो, या फिर मार्केट क्रैश का इंतजार करके इसको डीप में खर ताके बेटने वाले हो, वीडियो को में यही पर रोकना चाहूंगा, आयोप आशा करता हूं, कुछ वीडियो से हेल्प हुआ होगा, so that's it, thank you very much, we will be meeting on our next video, तब तक के लिए, बाई बाई